आशा है अच्छे होंगे। तो हम लोग जो है ये अपना जो Chapter 12 Eletricity वाले में हम जो है न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन देख रहे थे, तो हमने लगभग जो है, अ, 9 क्वेश्चन तक के देख लिया था, ठीक है भाई। उसके बाद वाला जो क्वेश्चन है वो देख, तो ये क्वेश्चन नंबर 10 तक हमने देख लिया था। तो टेंथ के बाद में ये वाला जो है आपका 11 वाला क्वेश्चन, तो 11 वाला क्वेश्चन मैंने आपको जो है पहले करवा दिया था। अ, इसमें देखिए इस टाइप के क्वेश्चन करवाया था, show that how you should connect 3 resistor, 3 resistor आपको दिए हुए हैं और ईच ऑफ 6 ओम रजिस्टर, सभी के क्या 6 ओम रजिस्टर है। तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस कितना मिलना चाहिए, 9 ओम और 4 ओम। पिछले बार देखा था आपने इस टाइप का क्वेश्चन, है ना। तो यदि अगर मान लीजिए 6 ओम रजिस्टर है तो आप कैसे कनेक्ट करेंगे, है ना। तो <clears throat> इसको सोचें। तो <clears throat> यदि अगर मान लीजिए आप डिफरेंट टाइप के कॉम्बिनेशन बना के देखते हैं, मान लीजिए कि आपने सभी को पैरेलल में लगा दिया, है ना। तो यदि अगर पैरेलल में लगाएँगे तो कैसा होगा, देखिए पैरेलल में ये कॉम्बिनेशन होगा। तो पैरेलल में यदि अगर लेते हैं तो कितने आपके 6 ओम हैं, तो one by six, one by six, one by six ऐसा लेंगे तो ये तो आपका 6 हो जाएगा और 3, तो ये रेजिस्टेंस जो आपका निकल जाएगा सिक्स बाई थ्री यानी 2 आ जाएगा, तो आपको इसमें नहीं मिल पाएगा। कहने का मतलब है कि इस केस में आपको जो है, अ, जो है 9 ओम तो नहीं मिल पाएगा अगर सबको लगाते हैं तो, है ना, 4 ओम भी नहीं मिल रहा, ठीक है। तो फिर कि और कौन सा कॉम्बिनेशन कर सकते हैं, तो उसके बाद वाले कॉम्बिनेशन में हम ये कर सकते हैं कि भाई दो जो 6 ओम के रजिस्टर हैं उनको हम क्या कर ले, पैरेलल में लगा दें। तो यदि अगर मान लीजिए पैरेलल में लगे हुए हैं तो कितना हो जाएगा इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, ये पैरेलल मिलेगा, ये सॉल्व करते हैं तो वन बाई थ्री होगा, यानी आर इक्विवेलेंट कह दें तो ये कितना मिल जाएगा हमको, ये मिल रहा हमको 3, और यहाँ से पहले से कितना है 6 है, है ना। तो इस ये दोनों मिल के ये एक रेजिस्टेंस हो जाएगा, और वो कितना हो रहा है 3 हो रहा है, और ये पहले से 6 है तो 3 ये, ये आपके सीरीज़ में हो गया, तो 3 प्लस सिक्स तो 9 हो गया, तो ये 9 ओम आपका ये मिल गया, कहने का मतलब है, ठीक है भाई। तो ये कॉम्बिनेशन हो जाएगा। अब इसके बाद में एक और दूसरा वाला कॉम्बिनेशन है, उसमें आपको कितना ओम लेना है, 4 ओम लेना है। तो फोर, 4 ओम लेने के लिए किस तरीके का अरेंजमेंट करेंगे, तो आप जो है चा-, आपने पैरेलल तो देख लिया था तो वो नहीं हुआ था, और दो आपने पैरेलल करे थे, है ना, और एक जो है आपने सीरीज़ में किया था। अब एक कॉम्बिनेशन कौन सा बच गया कि भाई दो जो है सीरीज़ में हो जाए, है ना। तो मान लीजिए एक जो है ये 6 ओम ले लिया, ये भी एक 6 ओम ले लिया, 6 ओम और 6 ओम, तो इनको क्या कर दिया आपने सीरीज़ में लगा दिया, और एक और एक को, एक को पैरेलल में लगा दिया, ये 6 ओम को। तो यदि अगर मान लीजिए ये अगर सीरीज़ में होंगे तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा सीरीज़ में, ये तो सीधा ही होता है तो 12 ओम हो जाएगा। अब ये 12 ओम वाला जो है इस वाले 6 ओम के साथ में क्या है, पैरेलल में है, तो देयरफॉर कितना हो जाएगा, One by twelve plus one by six हो जाएगा। तो यहाँ पे फिर एलसीएम ले लीजिए तो ट्वेल्व ही होगा, तो ये वन होगा और प्लस टू होगा तो थ्री बाई ट्वेल्व होगा, यानी ट्वेल्व बाई अगर थ्री करते हैं, है ना, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो फोर हो जाएगा। तो यही आपको लाना था, क्लियर है ना भाई, है ना, फोर ओम लाना था आपको, ठीक है। तो इनको क्या करेंगे, दो को यदि अगर हमने सीरीज में करा है तो बारह और इसके साथ में इसको जोड़ देंगे तो ये फोर ओम। तो ये आपको एक जो था आपका नाइन ओम चाहिए था और दूसरा वाला फोर ओम। तो इसके पहले भी मैंने इस टाइप का क्वेश्चन को करवाया है और इस टाइप के क्वेश्चन ज़रूर से आते हैं, तो आप उनको ज़रूर से देख ले, अच्छी प्रैक्टिस करें उसकी, ठीक है भाई। उसके बाद एक और क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, इस टाइप का क्वेश्चन भी मैंने जो है करवाया हुआ है, पहले आपने देखा था एन नंबर ऑफ बल्ब्स वाले जो कि पैरेलल में लगे हुए हैं। तो यहाँ पे आपका है several electric bulbs design to use 220 volt electric supply, जो है कुछ बल्ब है जो कि इस टाइप से डिज़ाइन की गई जो 220 वोल्ट इलेक्ट्रिक सप्लाई पे काम करें। उन पे कितना लिखा है, 10 वॉट लिखा हुआ है। How many lamps be connected in parallel with each other across two wire of 220 volt line, है ना, 220 वोल्ट सप्लाई दिया गया तो कितने बल्ब को लगा सकते हैं। If the maximum allowable current कितना है, 5 एम्पियर। तो ये आपको क्वेश्चन आपका दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन को भी हम दो तरीके से बना सकते हैं। आ, पहले हम तो या तो जो है रेजिस्टेंस निकाल लें, टोटल रेजिस्टेंस कितना हो रहा ये निकाल लें सर्किट का, है ना भाई। और फिर बाद में जो आपका एक बल्ब है उसका कितना रेजिस्टेंस होगा ये पता लगा लें, और फिर बाद में एन नंबर ऑफ जो बल्ब है, है ना, वो कितने लगेंगे वो निकाल लें। एक तरीका ये हो सकता है। तो ये ऐसा कैसा हो जाएगा ये देख लें। जैसे वन बल्ब है उसका पावर आपको दिया है दस वाट दिया है और पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 220 वोल्ट है। तो आपको मालूम है power P equal then V square by R होता है, ये रिलेशन मालूम है। सो अगर आर निकालना चाहेंगे तब हो जाएगा वी स्क्वायर बाय पी होगा यहाँ से, ठीक है। तो आर बराबर यहाँ से निकाल लो तो we square 220 और इंटू 220 और बाय पावर कितना 10 दिया हुआ था, तो ये सॉल्व कर लेते हैं। तो ये लगभग आपका आ जा रहा है फोर एट फोर जीरो है ना ओम। तो ये ध्यान दे, ये टोटल रेजिस्टेंस है, टोटल रेजिस्टेंस है ये सर्किट का, ठीक है भाई। तो ये तो हो गया जब टोटल बल्ब का रेजिस्टेंस इतना है, तो एक बल्ब का रेजिस्टेंस कितना होगा ये पता लगा लें। तो ओम्स लॉ से यदि अगर लेते हैं relation V equal then I R होता है, तो आर यदि अगर ले लें, है ना, तो we by आई ले लें, तो एक बल्ब का रेजिस्टेंस कितना होगा 44 ओम हो गया। और टोटल जो बल्ब है उनका कितना हो रहा है 4840 के टोटल रेजिस्टेंस इतना हो रहा। अब मान लीजिए कि एन नंबर लगाए गए हैं, X नंबर या एन नंबर लगाए गए हैं 176 ओम, है ना, और बल्ब का रेजिस्टेंस कितना 160 ओम है, ठीक है। तो यहाँ पे equivalent resistance of resistor connected in parallel is 44 ohm, ठीक है।
तो 176 ओम के ये आपको दिया होगा ना, है ना, ये दिया था आपका। तो यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, ये तो आपका जो है जो पिछले बार आपने ये देखा था, ये वाला रेजिस्टेंस कितना है, 44 ओम है। 176 ओम किसी और क्वेश्चन का छप गया होगा, ये आपका 44 ओम होगा। तो 44 और ओम के कितने रेजिस्टेंसों को जोड़ा जाएगा, तो इसका फार्मूला है, मान लीजिए कि एन नंबर को जोड़ते हैं तो वो फार्मूला मालूम है ना, पैरेलल में जो आपका आर इक्विवेलेंट है equal then one by R one, one by R two plus one by R three up to कहाँ तक है, एन बाय are तक। सो आर इक्विवेलेंट अगर मैं निकालना चाहूँगा तो आर इक्विवेलेंट बराबर क्या होगा, आर बाय एन होगा। ठीक है भाई, इस तरीके से फार्मूला हो जाएगा। तो यदि अगर मान लीजिए आर इक्विवेलेंट जो अपन ने निकाला था, यानी टोटल रेजिस्टेंस की बात चल रही है, तो वो कितना हो गया, 4840 हो गया। ये टोटल रेजिस्टेंस अपन ने निकाल दिया। और एक बल्ब का रेजिस्टेंस अपने को मालूम है, वो कितना था, 44 था, ये भी निकाला अपन ने। और कितनी संख्या, ये एन निकालना है, तो कुछ नहीं करना, एन को यहाँ ऊपर ले जा लीजिए और 4840 कर दीजिए और डिवाइड बाय 44 कर दीजिए, है ना। ठीक है, ये इधर चला आएगा ऊपर, 44 कर दीजिए। तो यदि अगर ये आप 11 से डिवाइड करते हैं तो 11 से हो जाएगा यहाँ पे ये 4 हो जाएगा, और या ये 44 और फिर ये 4 0 है ना, और फिर ये वन जा और ये तो 110 हो जाएगा। इस तरीके से पैरेलल में कितने बल्ब लगाने पड़ेंगे, 110 बल्ब लगाने पड़ेंगे। एक बल्ब, फिर दूसरा बल्ब, है ना, फिर तीसरा बल्ब, इस तरीके से 110 बल्ब अगर अपन लगाएंगे, जिनका रेजिस्टेंस कितना है हर बल्ब का, चवालीस फोर्टी फोर ओम है, है ना, और टोटल रेजिस्टेंस तो 4480 है। तो सीधा इनका रेजिस्टेंस का भाग देके इस तरीके से निकल सकता है। ठीक है भाई, है ना। जैसे आप दोनों का रेशियो निकालना चाहते हैं, संख्या निकालना चाहते हैं, तो वॉल्यूम ऑफ जो है कितने गोले बनाए जा सकते हैं। मैथ्स में आपने पढ़ा है ना कि एक सिलेंडर को पिघला के ये इतने रेडियस के कितने गोले बनाए जा सकते हैं, तो दोनों का वॉल्यूम भाग देते थे तो संख्या निकल आती थी। ये ऐसा ही दोनों रेजिस्टेंस को अपन डिवाइड कर देंगे तो वो संख्या निकल के आ जाएगी। ठीक है भाई, क्लियर है, है ना। इस तरीके से आप बना। तो उसके बाद वाला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 13 है, a hot plate of an electric oven connected to 220 volt supply. एक इलेक्ट्रिक ओवन है जिसकी सप्लाई कितने कर दिया गया, मान लो एक ये इलेक्ट्रिक ओवन है या रेजिस्टेंस है मान लो, और जिसकी सप्लाई कितनी है 220 वोल्ट से है, है ना। हैज़ टू रेजिस्टेंस कॉइल, अब इसमें ध्यान देखिए दो रेजिस्टेंस कॉइल है, है ना, एक रेजिस्टेंस कॉइल ए है और एक ये बी है, लेकिन दोनों का रेजिस्टेंस कितना है 24 ओम और 24 ओम है।
ठीक है, विच में भी यूज़ सेपरेटली अलग अलग भी यूज़ करते हैं, सीरीज़ में भी यूज़ करते हैं और पैरेलल में भी यूज़ करते हैं। What are the current in three case, तो आपको करंट बताना है। ठीक है भाई, तो बना लेंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। अगर सेपरेटली है तो चाहे इसका ले चाहे इसका ले, दोनों का जो है करंट सेम निकलेगा। तो ये तो सिंपल ओम्स लॉ से अपन यूज़ कर लेंगे, V equal then I R, तो ये रख देते तो सेपरेटली दोनों का अलग अलग करंट जो 9.16 एम्पियर बताएगा। ठीक है, और यदि अगर सीरीज़ है तो उस केस में सीरीज में दोनों का रेजिस्टेंस को जोड़ दीजिए तो इतना हो जाएगा, और I equal then ये ले लेंगे तो इतना हो जाएगा। और यदि अगर पैरेलल में लेते हैं तो ये फिर पैरेलल का फार्मूला लगा दे और तो ये रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, सो करंट और बढ़ जाएगा। ठीक है भाई, तो बना सकते हैं आप, आसानी से बना सकते हैं इस क्वेश्चन को। तो इसके बाद वाला क्वेश्चन देखिए, compare the power in given in used in two ohm resistor. आपको जो है पावर जो यूज्ड हो रहा है दो ओम के रजिस्टर में करना है in each of the following circuit. अब सर्किट भी बना दिया, अब बोल रहा है a six volt battery in series with one ohm and two ohm resistor. तो ऐसा थोड़ा अपन डायग्राम बना ले कि वन ओम और एक जो है दूसरा two ohm, two ohm resistor ऐसे दिए हुए हैं। अब ये किसके साथ कनेक्टेड है, छः वोल्ट की बैटरी के साथ कनेक्टेड है। ठीक है भाई, तो ये पॉजिटिव नेगेटिव और ये सिक्स वोल्ट की बैटरी से कनेक्टेड है। ठीक है, और six volt battery in series और ये दोनों सीरीज़ में है तो है ना। और आपको बोल रहा है पावर भी, पावर आपको ये वाले जो रेजिस्टेंस है इससे निकालना है। ठीक है, और फिर सेकंड केस है भाई फोर वोल्ट की बैटरी है parallel with twelve ohm and two ohm resistor, है ना। फोर ओम की बैटरी तो पैरेलल में है, है ना। तो ये दो रेजिस्टेंस और ले लिए, ये वाला मान लो अपन ने बारह ओम का लिया और एक ये दूसरा वाला जो है ये दो ओम का हुआ। तो आपको ये बैटरी लग गई है मान लीजिए, फिर से कितना है, फोर वोल्ट की बैटरी है मान लीजिए, तो ये फोर वोल्ट की बैटरी है। तो इस तरीके से आपके ये दिए हुए हैं दोनों। तो आपको फिर से इसी वाले में फिर से दो ओम वाले में ही पावर निकालना है, यहाँ भी दो ओम वाले में पावर निकालना है। तो इसको कैसे बनाएंगे तो आप देख लीजिए, जब ये इस तरीके से है तो इसमें आपका करंट क्या होता है, अगर सीरीज़ में तो करंट सेम होता है, करंट जो है ये सेम होता है और वोल्टेज अलग-अलग होता है। ठीक है ना भाई, वोल्टेज अलग-अलग होता है। तो इसमें आपका, आपको क्या मालूम होना चाहिए, आपको इसमें सर्किट में जो है करंट मालूम होना चाहिए, है ना। तो वोल्टेज तो आपको दिया है, तो लेकिन आपको इसमें दिया नहीं है, है ना। वोल्टेज दे दिया है, रेजिस्टेंस दे दिया है, लेकिन करंट नहीं मालूम है। तो करंट निकालने के लिए हमें टोटल सर्किट का जो है करंट निकालते हैं। तो ये दोनों जो है सीरीज़ में दिया है तो दो और एक है ना, ये कितना हो जाएगा, ये तीन ओम हो जाएगा, हो जाए क्लियर है। और फिर ओम्स लॉ यूज़ कर लेंगे, तो इस तरीके से दो एम्पियर जो है आपका ये करंट निकल जाएगा। तो पावर का फार्मूला यूज़ कर लेते हैं, power P equal then I square और आर, ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, है ना। तो यहाँ से यूज़ कर लेंगे। अच्छा इसमें है ना, ये ध्यान दे, तो यहाँ पे आई स्क्वायर करंट है, तो करंट आपको कितना दिया हुआ है, करंट आपको जो दिया है दो एम्पियर, तो दो और दो ये चार हो जाएगा इस तरीके से, और इनटू कर देंगे तो ये रेजिस्टेंस दो में तो ये आठ है ना, आठ वाट निकाल निकल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से निकल जाएगा। अब दूसरे वाली सिचुएशन पे आते हैं, तो दूसरे वाली सिचुएशन पे ये वन ओम और टू ओम ये दोनों पैरेलल में और साथ में फोर वोल्ट भी आपका दिया हुआ है, ठीक है ना भाई। तो इसमें भी आपका जो है करंट आपको नहीं दिया है, तो करंट आपको निकालना पड़ेगा। तो यदि अगर मान लीजिए वन ओम और टू ओम यदि अगर पैरेलल में है, तो आपको मालूम है इस वाले केस में क्या होता है कि वोल्टेज आपका सेम बना हुआ रहता है और करंट अलग-अलग होता है। तो आपको जो है ये वाले में, ये दो ओम वाले में आपका आपको जो है ये करंट निकालना पड़ेगा, है ना। तो फार्मूला होता है V equal then I R. तो चूँकि जो है वोल्टेज तो सेम होता है पैरेलल में, तो ये फोर ही रहेगा, और जो है करंट है ये बदल जाता है। तो मान लीजिए दो ओम वाला है तो चाहो तो आप इसको आई टू बोल दिया, और इसका रेजिस्टेंस कितना है, दो है, तो यानी आई टू बराबर कितना हो जाएगा, दो एम्पियर हो जाएगा, ठीक है भाई। तो इस तरीके से ये हमको मिल जाएगा। तो उसके बाद वाले में पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या हो जाता है कि जो आपका वोल्टेज जो है वो कांस्टेंट होता है, तो हम ये फार्मूला लगा देते हैं। तो P equal then V square by R कर देते हैं। तो P equal then V की वैल्यू कितनी है, तो फोर का स्क्वायर चार वोल्ट था ना, और रेजिस्टेंस उसका भी निकाल दिया था अपन ने, दो निकाला था। तो इस केस में फिर से सोलह और बाय दो यानी फिर से आठ वाट। तो दोनों का पावर का जो रेशियो होगा पी वन बाय, अगर मैं कह दूँ पी टू, तो वन रेशियो क्या हो, वन एट बाय एट यानी वन रेशियो क्या हो जाएगा, वन होगा, ठीक है भाई। तो ये ध्यान दे, दोनों का जो है पावर वो क्या होगा, सेम होगा, और कंपेयर यदि अगर करते हैं तो वन रेशियो वन आ जाएगा। तो उसके बाद का क्वेश्चन देखिए, उसके बाद का क्वेश्चन आसान है। टू लैम्प्स है, वन रेटेड आपका हंड्रेड what to twenty volt है, और दूसरा वाला सिक्सटी what और टू ट्वेंटी, यानी वोल्टेज तो सेम हो गया। आर कनेक्टेड इन पैरेलल। अब या यहाँ पे ध्यान दे कि दो लैंप हो गए, मान लो एक ये लैंप हो रहा है, ठीक है भाई, और एक और ये दूसरा लैंप ले लिया अपन ने, है ना।
दो लैंप ले लिए अपन ने, और इनको कैसे लगा दिया था, पैरेलल लगा दिया था। अब मान लीजिए एक सोर्स हो रहा है और उससे कितना 220 वोल्ट से हमने लगाया है, ठीक है। तो ये लगाया हुआ है, तो अब आपको ये बताना है कि भाई what current यानी टोटल करंट कितना है, यही मतलब हो गया। तो जो पावर का फार्मूला है P equal then V into I ले ले आप। तो यदि अगर मान लीजिए करंट निकालना है तो I equal then P by V, तो पावर आपको दिया है, V दिया है, तो ये पॉइंट फाइव एम्पियर निकल आएगा। ये ऐसे ही दूसरा वाला करते हैं तो ये इतना निकल जाएगा। और ये पैरेलल वाले में यदि अगर लेते हैं तो करंट इससे अलग निकलता है I one, इससे अलग निकलता है आई टू, तो टोटल जोड़ देंगे तो I equal then I one plus क्या हो जाएगा, आई टू करंट होगा। तो ये जोड़ के अपन निकाल देंगे। क्लियर है, बन जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद वाला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 16 है, which use more energy, 250 watt TV set in one hour, 250 watt TV set एक घंटा चल रहा है, या 1200 वाट टोस्टर है 10 मिनट के लिए, है ना। तो देखिए इसमें समय अलग अलग है, इसलिए अपन ये नहीं कह सकते कि भाई 1200 वाट है तो वो सीधा ही ज़्यादा यूज़ कर लेगा। ये एक घंटा चल रहा है, ये 10 मिनट चल रहा है, तो फ़र्क तो पड़ेगा। तो हमारा जो है किस आधार पे ये निकल जाएगा, आपका जो फार्मूला होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंजम्पशन वाला, जिससे हम यूनिट्स में बिजली भी कैलकुलेट करते हैं। बिजली अगर हमें मालूम हो तो मल्टीप्लाई करके हम निकाल सकते हैं कि कितना पैसा लगेगा, यही चीज़ें हम करते हैं। तो अब पहले वाला टीवी सेट के लिए लेते हैं तो पावर इतना दिया हुआ है और टाइम वन आवर है, वन आवर मतलब 3600 सेकेंड या सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड हो जाएगा। तो यहाँ पे एनर्जी कंज्यूम कर लेते हैं। तो आपको मालूम है जो electrical power equal then electrical energy by time होगा। अब ये हीट एनर्जी या electrical energy E equal then होगा पी ई और इंटू हो जाएगा टी हो जाएगा, ठीक है भाई। तो स्वाभाविक बात है पावर आपको दिया है तो पावर कितना दिया है, 250 वाट दिया है, इंटू समय कितना दिया हुआ है वन आवर यानी सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड दिया हुआ है। चाहो तो आप आवर में भी रख सकते हैं, ठीक है भाई। तो यहाँ लेकिन फिर इसको किलोवाट आवर में बदलना पड़ेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा एनर्जी आप ले लेंगे तो ये आ जाएगा इतना, है ना भाई, nine zero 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 joule ये आ जाएगा। अब ये तो आपका मिनट में दिया है तो टेन मिनट को भी आपको सेकंड में बदलना ही पड़ेगा, यूनिट सेम होनी चाहिए, तो 600 सेकंड हो जाएगा। तो इस वाले में भी आप कैसे करेंगे, पावर इतना दे दिया है और ये इतना हो गया तो फिर ये इतना निकल जाएगा, है ना, आ, ये सात लाख बीस हज़ार है ना जूल हो जाएगा इतना। तो आप देख ले कौन सा है, तो ये नौ लाख वाला ज़्यादा है, तो स्वाभाविक बात है कि टीवी सेट ज़्यादा यूज़ होगा क्योंकि वन आवर चल रहा है ये, इसमें केवल टेन मिनट चल रहा है। क्लियर है? तो अपन केवल इसको देख के नहीं बोल सकते कि भाई यही ज़्यादा कंज्यूम करेगा, कैलकुलेट करके हमको देखना पड़ेगा।
उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर अठारह सत्रह वाला है, एक electric heater of resistance eight ohm, एक इलेक्ट्रिक हीटर है उसका रेजिस्टेंस कितना है हो रहा है, एट ओम हो रहा है, है ना। और ये कितना आ, हो रहा है इसमें फिफ्टीन एम्पियर का करंट, I equal then कितना हो गया फिफ्टीन एम्पियर, ठीक है भाई। ये रेजिस्टेंस हो गया R equal then eight ohm हो गया, तो है ना। ड्रॉ फॉर सर्विस मेन दो घंटे तक के वो सप्लाई ले रहा है। Calculate the rate at which heat is develop in the heater, तो रेट पूछा आपको हीट डेवलप होने के, तो आपको calculate the rate at which the heat is develop in heater, ठीक है। तो रेट मतलब डिवाइडेड बाय टाइम हो जाएगा, है ना, कैलकुलेट हीट। तो यदि अगर मान लीजिए हीट की रेट निकालते हो तो यही तो पावर होता है, है ना, यही पावर होता है कि नहीं, तो ये आप निकाल दो। तो यदि अगर मान लो एच बाई टी लेते हैं और पावर क्या होता है, आई स्क्वायर आर होता है, है ना, और टाइम टी कर लीजिए, है ना भाई, ठीक है, आई स्क्वायर आर टी, तो ये और टाइम ये टी होता है, पावर टी आता है, है ना। तो यहाँ से टी टी तो कैंसिल आउट होगा, यानी H by T equal then I square simple क्या हो गया, आर हो गया। बस ये वैल्यू रख दीजिए, तो ये पंद्रह का स्क्वायर हो गया और आठ हो गया, तो ये आपका मिल गया। ये हीट का जो रेट, रेट बोलेंगे वही वास्तव में पावर होता है, पावर आई स्क्वायर आर होता है, ठीक है भाई। तो इस तरीके से ये अठारह सौ जूल पर सेकंड निकल जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये वाला क्वेश्चन जो है सॉल्व हो जाएँगे। नेक्स्ट में जो आपका क्वेश्चन नंबर अठारह दिया हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर अठारह में जो आपका दिया है तो आप यहाँ पे देख लें, ये ऐसा डिस्क्रिप्टिव टाइप का यानी लिखने वाला क्वेश्चन है, तो आप इसको ढूंढ के बनाइएगा, ये आपको नोट्स में या होमवर्क के फॉर्म में हो जाएगा। तो इस तरीके से टोटल क्वेश्चन आपके ये हो गए हैं, तो आप जो है इसकी ज़रूर से प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट टाइम में आपका ये जो है आपका चैप्टर और साथ में है ना दोबारा करवा रहे, एक बार और हमने करवा दिया था आपको अप्रैल में, तो आप वो भी वीडियो देख लें, है ना। उसके अलावा ये न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन जो है ये आपको बता दिए, इसकी भी प्रैक्टिस कर लें, रेफरेंस वगैरह से और क्वेश्चन देख लें, एग्जाम्पल्स कर लें, और है ना बेसिक लॉ को बार बार देखें, तो ये आपका चैप्टर जो है जो है ये हो, हो गया है। तो आप जो है नेक्स्ट टाइम में हम इसका एक छोटा सा टेस्ट रखेंगे, ठीक है भाई, तो उसकी तैयारी करके आप रखें। ओके।